आज मैं आपको इस वीडियो में कक्षा दसवीं की इंग्लिश की बुक जिसका नाम first flight है, इस बुक के तीसरे पार्ट के क्वेश्चन आंसर करवाऊंगा। और इस पार्ट में दो स्टोरीज हैं। जो पहली स्टोरी है वो है his first flight और जो दूसरी स्टोरी है उसका नाम है the black aeroplane. आज मैं आपको पहली स्टोरी जिसका नाम his first flight है इसके क्वेश्चन आंसर करवाऊंगा, जो कि मैंने बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में लिखे हैं और साथ ही में मैं आपको क्वेश्चन समझाऊं भी जिसकी वजह से इस पार्ट के सभी क्वेश्चन आंसर आपको आसानी से याद हो जाएंगे। इसके अलावा मैंने पहले और दूसरे चैप्टर के क्वेश्चन आंसर की वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब क्वेश्चन आंसर देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखें। पहला क्वेश्चन है the sight of the food maddened him. Sight का मतलब होता है दृश्य, ऑफ द फूड मतलब भोजन, मैडेंड मतलब पागल, हिम मतलब उसे, यानी कि जो दृश्य है, भोजन का जो दृश्य है उसे पागल कर देता है। What does this suggest, और ये चीज़ आपको क्या सुजेस्ट करती है, यानी कि इससे आपको क्या पता चलता है। What compelled the young seagull to finally fly. What मतलब क्या, कंपेल्ड का मतलब होता है मजबूर कर देना। The young seagull यानी कि यंग सीगल को, यानी कि जो बच्चा है सीगल, सीगल होता है समुद्री पक्षी, टू फाइनली फ्लाई कि आखिरकार वो उड़े, यानी कि किस वजह से जो यंग सीगल था वो मजबूर हो जाता है आखिरकार उड़ने के लिए। तो ये कहानी जो है एक यंग सीगल की है जो उड़ना नहीं चाहता है क्योंकि उसको डर लगता है, लेकिन उसके माता-पिता उसको उड़ना सिखाना चाहते हैं क्योंकि अगर वो उड़ना नहीं सीखेगा तो वो भूखा मर जाएगा। तो इस कहानी के अंदर ये बताया गया है कि कैसे उसके माता-पिता ने उस यंग सीगल को उड़ने के लिए मजबूर किया गया, यानी कि कैसे उसको उड़ना सिखाया। ये सारी चीज़ें इस कहानी के अंदर बताई गई हैं। अब आंसर देखते हैं इसका। आंसर देखें, it suggest that, यानी कि ये हमें बताता है दैट कि the young seagull, जो यंग सीगल यानी कि जो सीगल का बच्चा है, वाज वेरी हंग्री, वो बहुत भूखा था। वाज का मतलब होता है था, वेरी हंग्री, हंग्री मतलब भूखा और वेरी जो है ज़्यादा के लिए यूज़ किया गया है। यानी कि इससे हमें ये पता लगता है कि जो यंग सीगल था वो बहुत भूखा था। ही हैड, हैड लगाया जाता है पास्ट परफेक्ट में, यानी कि पास्ट की बात को बताने के लिए, बीती हुई बात को बताने के लिए। ही हैड नॉट ईटन, यानी कि उसने नहीं खाया था। हमने था क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पर हैड लगा हुआ है। He had not eaten anything, यानी कि कुछ भी नहीं खाया था। Since previous night, previous night का मतलब होता है पिछली रात से, यानी कि उसने पिछली रात से कुछ भी नहीं खाया था।
It was his great hunger, ये उसकी भूख थी। ग्रेट मतलब ज़्यादा भूख लगी हुई थी, उसको बताने के लिए ग्रेट वर्ड का यूज किया गया है। यानी कि ये उसकी भूख थी, दैट कंपेल्ड, जो उसको कंपेल्ड करती है, मजबूर करती है, the young seagull to fly, कि यंग सीगल जो है उड़े, यानी कि जो भूख है वो उसको मजबूर करती है उड़ने के लिए। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है when did the seagulls flight begin. When मतलब कब, व्हेन के दो मतलब निकलते हैं जनरली, जब और तब। कब और तब, कब यहाँ पर आएगा when did the seagull flight begin, यानी कि सीगल की जो फ्लाइट थी यानी कि उड़ान जो थी वो कब शुरू हुई। And where did it end, and और कहाँ पर। जब भी क्वेश्चन वेयर से स्टार्ट होगा तो जगह का नाम पूछा जाता है, जैसे कि वेयर आर यू गोइंग, तो जवाब में आप किसी न किसी जगह का नाम बताओगे। तो यहाँ पर भी क्या है, जगह पूछी गई है कि उसकी जो फ्लाइट थी यानी कि जो उसकी उड़ान थी उसका अंत कहाँ हुआ, यानी कि कब उसकी उड़ान शुरू हुई और अंत कहाँ पर हुआ, इसके बारे में बताना है। आंसर देखें, हीज फ्लाइट बिगन, फ्लाइट मतलब उड़ान, हीज फ्लाइट मतलब उसकी उड़ान, बिगन मतलब शुरू हुई, वैन मतलब जब, ही डाइव्ड यानी कि उसने डाइव लगाई यानी कि गोता लगाया, यानी कि छलांग लगाने को बोलते हैं डाइव लगाना, एट हिज मदर यानी कि अपनी मदर के ऊपर, to have the fish, fish को प्राप्त करने के लिए यानी कि फ़िश को लेने के लिए, इन हर बीक जो उसकी बीक में थी, यानी कि उसकी माँ जो है अपनी बीक में यानी कि चोंच में फ़िश लेके आई थी और उस फ़िश को देखकर, क्योंकि वो भूखा तो था ही, पहले वाले क्वेश्चन में हमने पढ़ा था, तो वो जंप कर देता है अपनी मदर के की तरफ और वो क्या होता है नीचे की ओर गिर जाता है। It ended on the green sea, और ये जो उड़ान है एंडेड होती है ग्रीन सी पर यानी कि हरे समुंदर पर, वेयर जहाँ पर ही हैड लैंडेड, जहाँ पर उसने लैंड किया यानी कि जहाँ पर वो उतरा, with the rest of his family यानी कि अपने बाकी परिवार के साथ। रेस्ट ऑफ द फैमिली का मतलब है बाकी के परिवार, यानी कि बा-, जो बाकी के परिवार के जो मेंबर हैं उनके साथ वो समुंदर, ग्रीन समुंदर यानी कि ग्रीन सी पर उतरता है। यानी कि उड़ान शुरुआत कब हुई, जब उसने मछली के लिए अपनी मदर के ऊपर जंप लगाया, और अंत कहाँ हुआ, ग्रीन सी पर, जहाँ पर वो अपने बाकी फैमिली मेम्बर के साथ पानी में उतरा। सिंपथाइज का मतलब होता है सहानुभूति।
कहता है कि क्वेश्चन में पूछा गया है कि क्या आपको सीगल से सहानुभूति है और है तो उसके कारण बताएं। Give reasons, रीज़न होते हैं कारण। कहते हैं कि क्या आपको सीगल से सहानुभूति है और उसका कारण बताएं। आंसर है yes we have all sympathy for the seagull, यानी कि वी हैव ऑल सिंपैथी यानी कि हमारी सारी सारी की सारी सहानुभूति है सीगल के लिए। He has never flown before, क्योंकि उसने पहले कभी उड़ान नहीं भरी थी। नेवर फ्लोन बिफोर यानी कि उसने कभी भी पहले उड़ान नहीं भरी थी, यानी कि वो पहले कभी नहीं उड़ा था। He is on a high ledge, वो काफ़ी ऊंचाई पर था, यानी कि लेज होता है पहाड़ी का जो किनारा होता है उसको बोलते हैं। बिलो हिम उसके नीचे, बिलो हिम मतलब उसके नीचे, इज़ द सी यानी कि समुंदर है, यानी कि पहाड़ की ऊंची चोटी पर है वो और नीचे जो है उसके समुंदर है। So his fear is natural, so इसलिए his fear मतलब उसका जो डर है वो नेचुरल है, मतलब प्राकृतिक है। कहना चाहता है कि ऐसी परिस्थिति में जो है सभी को डर लगता है। He has to remain hungry, has to, have to और हैज़ टू जो है प्रेजेंट में अगर किसी मजबूरी को बताना हो तो उसके लिए यूज किया जाता है। हैज़ टू रिमेन हंग्री, उसको भूखा रहना पड़ा, रहना पड़ा इसलिए बोला है क्योंकि यहाँ पर हैज़ टू है और हैव टू भी आता है। दोनों के दोनों वर्ड जो है मजबूरी को बताने के लिए यूज किए जाते हैं प्रेजेंट की, और पास्ट की मजबूरी को बताने के लिए यूज़ किया जाता है हैड टू, करना पड़ा। तो यहाँ पर है he has to remain hungry, उसको भूखा रहना पड़ा फॉर टू डेज यानी कि दो दिनों तक। And at last he takes the, and और एट लास्ट अंत में ही टेक्स द प्लंज यानी कि वो छलांग लगा देता है। प्लंज का मतलब होता है छलांग लगा देना। वी पिटी हिम यानी कि हमें उस पर दया आती है, पिटी का मतलब होता है दया। When he makes his first flight, जब वो अपनी पहली उड़ान भरता है, यानी कि हमें उस पर दया आती है जब वो पहली बार उड़ान भरता है, यानी कि उड़ान उड़ता है पहली बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, how did the seagull express his excitement when he saw his mother bringing food for him? How मतलब कैसे, did the seagull express यानी कि सीगल जो है एक्सप्रेस करता है, वर्णन करता है मतलब बताता है, his excitement मतलब अपनी, अपनी उत्तेजना, व्हेन ही सा जब वो देखता है, व्हेन मतलब जब, ही सा मतलब वह देखता है, his mother उसकी माँ, ब्रिंगिंग फूड मतलब भोजन ला रही है, फॉर हिम मतलब उसके लिए, यानी कि किस प्रकार जो है वो अपने एक्साइटमेंट को जाहिर करता है जब वो देखता है उसकी मदर जो है उसके लिए भोजन ला रही है। आंसर देखिए अब।
The seagull was very hungry, जो सीगल था बहुत भूखा था। He was very excited, वो बहुत उत्तेजित था, एक्साइटेड था। When he सा, जब उसने देखा, his mother, उसकी माँ, कमिंग मतलब आ रही है, विद फूड मतलब भोजन के साथ। He screamed with joy, screamed का मतलब होता है चिल्लाना, विद जॉय मतलब खुशी से, जॉय का मतलब होता है खुशी। ही लीन्ड आउट एगरली, वो उत्साह के, उत्साह से आगे की ओर झुक जाता है, लीन मतलब झुक जाना। ही टैप द रॉक, टैप का मतलब होता है थपथपाना, द रॉक मतलब पत्थर को, विद हिज फीट मतलब अपने पैरों से, यानी कि वो पत्थरों पर जो है फुदकने लगता है, यानी कि अपने पैरों से पत्थर को टैप करने लगता है, यानी कि थपथपाता है। तो इस प्रकार जो है वो अपनी एक्साइटमेंट जाहिर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 7, how did the young seagulls parents teach him the art of flying. How मतलब कैसे, did the young seagulls parent यानी कि यंग सीगल के जो पेरेंट्स थे, माता पिता थे, कैसे उन्होंने उसे उड़ने की कला सिखाई। आर्ट ऑफ फ्लाइंग मतलब उड़ने की कला, टीच मतलब सिखाना, हिम मतलब उसे। यानी कि क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जो सीगल के माता पिता थे उन्होंने उसे उड़ने की जो कला है कैसे सिखाई। अब आंसर देखें इसका। The seagull parents encouraged him to fly. जो द सीगल पेरेंट्स यानी कि जो सीगल के माता पिता हैं, इनकरेज मतलब प्रोत्साहित करना, किसी काम के लिए किसी को प्रोत्साहित करना, उस, उसका मतलब होता है इंग्लिश में इनकरेज करना, उसको किसी काम को के लिए उसको उत्साहित करना। हिम टू फ्लाई, हिम मतलब उसे, टू फ्लाई मतलब उड़ने के लिए, यानी कि जो सीगल, यंग सीगल के जो माता पिता थे उसको इनकरेज करते हैं, प्रोत्साहित करते हैं उड़ने के लिए। But he was too afraid to fly, परंतु वो उड़ने से बहुत अधिक डरता था। बट मतलब परंतु, ही वाज टू अफ्रेड यानी कि वो बहुत डरा हुआ था, टू फ्लाई मतलब उड़ने के लिए, यानी कि वो उड़ने से बहुत ज़्यादा डरता था। देन तब, they kept him hungry, they मतलब वे, कैप्ट मतलब रखते हैं, हिम मतलब उसे, हंगरी मतलब भूखा, फॉर ट्वेंटी फोर आवर्स चौबीस घंटों तक। तब यानी कि प्रोत्साहित करते हैं उसको उड़ने के लिए, लेकिन फिर भी नहीं उड़ता, तो उसके माता-पिता जो है चौबीस घंटे के लिए उसे भूखा रखते हैं। इवन देन तब भी, इवन देन मतलब तब भी, the seagull did not fly, कहते हैं कि सीगल जो है तब भी नहीं उड़ा, यानी कि उसके माता-पिता ने उसे चौबीस घंटे तक भूखा रखा, रखा ये सोचते हुए कि वो उड़ना सीख जाएगा, लेकिन ये बताया गया है इस लाइन में कि उसके बाद भी उसने उड़ना शुरू नहीं किया। Then they thought that experience would teach him, then मतलब तब, दे थॉट मतलब उन्होंने सोचा, दैट की एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव वुड टीच हिम उसको सिखा देगा, यानी कि तब उन्होंने सोचा कि अनुभव जो है वो उसे सिखा देगा। So they made him fall from the ledge. So मतलब इसलिए, दे मेड हिम यानी कि वो उसे बना देते हैं, फॉल फ्रॉम कि वो गिर जाए, फ्रॉम, फ्रॉम द लेज मतलब किनारे से, जो पहाड़ का जो किनारा है जहाँ पर वो रहता है वहाँ से उसको वो गिरा देते हैं। नाउ अब व्हेन ही फॉल्स जब वो नीचे गिर गया, he felt his wings spread. He felt मतलब उसने महसूस किया, हीज विंग्स मतलब उसके पंख, विंग्स होते हैं पंख, स्प्रेड मतलब फैल गए, एंड स्टार्टिंग फ्लाइंग और उड़ना शुरू कर दिया। यानी कि उन्होंने सोचा कि एक्सपीरियंस जो है उसको सिखा देगा, इसलिए उन्होंने क्या किया, उसको नीचे गिरा दिया, यानी कि मजबूर कर दिया नीचे गिरने पर। और जब वो नीचे गिरा तो उसने महसूस किया कि उसके पंख जो है फैल गए और उसने उड़ना शुरू कर दिया। तो इस तरह से जो है सीगल के पेरेंट्स ने सीगल को उड़ना सिखाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है why was young seagull afraid to fly. इसमें वाई जब भी क्वेश्चन में वाई आएगा तो आप किसी ना किसी चीज़ का कारण पूछा गया है। तो यहाँ पर कारण पूछा गया है कि क्यों जो सीगल जो है उड़ने से डरता था, डरता था। तो आंसर देखें, the young seagull was afraid to fly. जो यंग सीगल था वो उड़ने से डरता था, afraid to fly. He thought that, वो सोचता था कि, थिंक की सेकंड फॉर्म है थॉट, that का मतलब कि, हीज विंग्स यानी कि उसके पंख, वुड नॉट सपोर्ट हिम, वो उसका सपोर्ट नहीं करेंगे, सहयोग नहीं करेंगे। कहने का मतलब है कि वो ये सोचता था कि उसका पंख, उसके जो पंख हैं उसका साथ नहीं देंगे। ही वुड फॉल डाउन, और वो नीचे गिर जाएगा। फॉल डाउन का मतलब होता है नीचे गिरना। तो इसलिए सीगल जो है, सीगल, यंग सीगल जो था वो उड़ने से डरता था कि वो सोचता था कि उसके पंख जो हैं उसका साथ नहीं देंगे और वो नीचे गिर जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपके जो है ऐसे टाइप क्वेश्चन यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन जो है पाँच पाँच नंबर वाले आते हैं, वो है। क्वेश्चन है कंपेयर, कंपेयर का मतलब होता है तुलना करना, एंड कॉन्ट्रास्ट मतलब अंतर बताना। The young seagull in the beginning यानी कि यंग सीगल का शुरुआत में, and at the end of the lesson और लेसन के अंत में, यानी कि तुलना करनी है और अंतर बताना है, कहानी की शुरुआत में जो सीगल था और कहानी के अंत में जो सीगल था। अब आंसर देखें, इन द बिगिनिंग यानी कि शुरुआत में, बिगिनिंग होती है शुरुआत। The seagull is a coward, coward का मतलब होता है डरपोक, यानी कि शुरुआत में जो था सीगल वो डरपोक है। He has not the courage to fly, courage का मतलब होता है साहस। He has not the courage, not मतलब मना कर रहा है, यानी कि उसमें साहस ही नहीं है उड़ने के लिए, यानी कि उसमें उड़ने का साहस नहीं है। Now his mother act very wisely, now मतलब अब, his mother मतलब उसकी माँ, एक्ट मतलब कार्य करती है, वेरी वाइजली, वाइजली मतलब होता है बुद्धिमत्ता। तो अब उसकी माँ जो है वो बुद्धिमत्ता से काम लेती है, यानी कि बुद्धिमत्ता का कार्य करती है। She comes flying to him, she मतलब वह, कम्स मतलब आती है, फ्लाइंग मतलब उड़ते हुए, टू हिम मतलब उसके पास, वो उड़ते हुए उसके पास आती है। She has a P piece of fish in her beak, she has यानी कि उसके पास है, पीस मतलब टुकड़ा, ऑफ फिश मतलब मछली का, इन हर बीक मतलब बीक का मतलब होता है चोच, यानी कि उसकी, उसकी माँ के चोच में जो है मछली का एक टुकड़ा है, यानी कि उसके पास एक मछली का टुकड़ा है। But she doesn't come very close, but मतलब परंतु, शी डजेंट कम यानी कि वो नहीं आती है, वेरी क्लोज मतलब अत्यधिक पास, यानी कि वो उड़ते हुए उसके पास उसकी ओर आती है लेकिन उसके ज़्यादा क्लोज नहीं आती है, क्योंकि वो उसको नीचे गिराना चाहती थी ना, क्योंकि क्वेश्चन पिछला हमने पढ़ा था उसमें बताया था ना कि उन्होंने सोचा कि एक्सपीरियंस जो है उसको उड़ना सिखा देगा, इसलिए जो है वो मछली लेकर उसके पास आती है लेकिन ज़्यादा पास नहीं आती। The young seagull is mad with hunger, जो यंग सीगल था वो पागल हो चुका था भूख से, भूख से पागल है, यानी कि उसको बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है। He dives at the fish, वो जो है डाइव लगा देता है, यानी कि छलांग लगा देता है फिश के ऊपर। ही फॉल्स डाउनवर्ड्स, वो फॉल मतलब गिरना, डाउनवर्ड्स मतलब नीचे की ओर, इनटू द स्पेस मतलब खाली जगह में, यानी कि वो पहाड़ से नीचे जो खाली जगह है वहाँ पर गिर जाता है। His wings spread outwards, his wings मतलब उसके पंख, विंग्स का मतलब होता है पंख, स्प्रेड मतलब फैल जाते हैं, आउटवर्ड मतलब बाहर की ओर, यानी कि जो पंख जो हैं, पक्षी जो है पंख सिकोड़ कर बैठता है, लेकिन जब उड़ता है तो वो अपने पंख फैला लेता है, तो इसलिए जब वो नीचे गिरा तो उसने जो है अपने पंख फैला लिए, तो यानी कि his wings spread outwards. He flaps, flaps मतलब फड़फड़ाना, देम मतलब उनको, फिर वो उनको फड़फड़ाता है, एंड बिगन टू फ्लाई और उड़ना शुरू कर देता है। He is no longer afraid, अब उसे डर नहीं लग रहा था, यानी कि अब उसको डर नहीं लगता, नो लॉन्गर अफ्रेड यानी कि अब वो नहीं डरता। He lands on the green sea, land करना मतलब उतरना, ऑन द ग्रीन सी वो ग्रीन सी पर उतरता है यानी कि हरे समुद्र पर। And loses his fear, and loses मतलब लूज कर देना, किसी चीज़ को खो देना।
His fear यहाँ पर वो जो है अपने डर को खो देता है, ऑफ द वाटर मतलब पानी के, आल्सो मतलब भी, यानी कि जैसे ही वो समुद्र में उतरता है तो वो जो डर था उसका पानी का, उसको भी वो खो देता है, यानी कि डर, पानी का डर भी चला जाता है। दस इस प्रकार इन द एंड यानी कि अंत में, the he wins the praise of his family. He wins मतलब वो जीतता है, क्या जीतता है? प्रशंसा, यानी कि अपने परिवार की वो प्रशंसा जीतता है, यानी कि सभी परिवार वाले उसकी प्रशंसा करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है describe the method used by the seagulls family to help the young seagull to overcome his fear and fly. Describe, describe का मतलब होता है वर्णन करना, मेथड मतलब तरीका, यूज्ड बाय यूज किया गया, प्रयोग किया गया, द सीगल्स फैमिली यानी कि सीगल के परिवार ने, टू हेल्प मदद करने के लिए, द यंग सीगल मतलब यंग सीगल की, यानी यंग का मतलब बच्चा जो था, टू ओवरकम, ओवरकम होता है जीत प्राप्त करना, छुटकारा पाना किसी चीज़ से, his fear मतलब उसके डर से, एंड फ्लाई और वो उड़े, यानी कि वो तरीका बताओ जो सीगल की फैमिली ने यूज किया यंग सीगल को डर से छुटकारा दिलाने के लिए और उसको उड़ान, उड़ना सिखाने के लिए। अब आंसर देखें। The young seagull has two brothers and a sister. जो यंग सीगल था उसके दो भाई थे, टू और एक बहन थी, and a sister. They show him that it is easy to fly. They मतलब वे, यानी कि जो उसके भाई बहन है, दे मतलब वे, सो मतलब दिखाते हैं, उसको दर्शाते हैं, हिम दैट की it is easy to fly कि उड़ना जो है आसान है, यानी कि यंग जो सीगल था उसके दो भाई थे और एक बहन थी, वो उसको दिखाते हैं कि उड़ना कितना आसान है, इजी है। But the young seagull is fear, but मतलब परंतु जो यंग सीगल था वो डरता था, दैट की his wings won't support him, कि उसके पंख उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, यानी कि वो सोचता था कि उसमें इतनी ताक-, उसके पंखों में इतनी ताकत ही नहीं है कि वो उड़ पाए। देन his पेरेंट्स, देन मतलब तब, हिज पेरेंट्स मतलब उसके माता पिता, call to him in a shrill voice, call him मतलब पुकारते हैं, हिम मतलब उसे, इन ए श्रिल वॉइस मतलब तेज़ आवाज़ में, श्रिल मतलब तीखी आवाज़ होते हैं, जैसे कि माता पिता जो है अपने बच्चे को धमकाते हुए कुछ करने के लिए बोलते हैं ना, तो उसी तरह से यानी कि उसके माता पिता जो हैं उसे श्रिल वॉइस में बुलाते हैं, यानी कि तीखी आवाज़ में। श्रिल का मतलब होता है तीखी आवाज़, मतलब धमकाते हुए। Yet he doesn't give up his fear, yet मतलब फिर भी, ही डजेंट गिव अप यानी कि वो हार नहीं मानता, यानी कि नहीं छोड़ता अपने डर को, his fear. कहता है कि उसको धमकाते हुए बुलाते हैं फिर भी वो नहीं, मतलब अपने डर को नहीं छोड़ता।
द नेक्स्ट डे, अगले दिन, his mother, उसकी मदर, उसकी माँ, does a wise thing. Does a wise thing मतलब एक बुद्धिमत्ता भरा कार्य किया, बुद्धि, बुद्धिमानी वाला कार्य किया। वाइज मतलब होता है बुद्धिमान, वाइज थिंग मतलब बुद्धिमान वाला कार्य। सी कम यानी कि वो आई, फ्लाइंग उड़ते हुए, यानी कि वो उड़ते हुए आई। She has a piece of fish in her beak, यानी कि उसकी चोंच में जो है एक मछली का टुकड़ा था, टुकड़ा है। The seagull dives at the fish, जो सीगल है वो डाइव लगाता है यानी कि छलांग लगाता है मछली पर, at the fish. He falls downwards, fall मतलब गिरना, डाउनवर्ड्स मतलब नीचे की ओर, इनटू द स्पेस मतलब खाली जगह में। His wings spread out, उसके जो पंख हैं वो फैल जाते हैं बाहर की ओर, आउट मतलब बाहर की ओर। ही फ्लैप्स देम, वो उनको फड़फड़ाता है, एंड बिगिंस टू फ्लाई, और उड़ना शुरू कर देता है। दस इस प्रकार, एट लास्ट अंत में, ही ओवरकम, वो छुटकारा पाता है। ओवरकम मतलब छुटकारा पाना या विजय प्राप्त करना। His fear मतलब अपने डर पर, एंड लर्न और सीखता है, टू, टू फ्लाई मतलब उड़ना। तो इस प्रकार जो है वो उड़ना सीखता, सीखता है। तो ये थे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third, write a note on the title of the story his first flight, यानी कि इसके ऊपर नोट लिखना है। Can you suggest some other suitable title, क्या तुम जो है कोई अलग, जो ये पाठ लिखा हुआ है, जो पाठ का नाम है his first flight, इससे अलग कोई जो है टाइटल आप सुजेस्ट कर सकते हो, बता सकते हो जो उचित हो। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब आंसर देखें इसका। This story is about a young seagull, ये जो कहानी है वो एक यंग सीगल के बारे में है। दिस स्टोरी मतलब ये कहानी, अबाउट मतलब के बारे में, ए यंग सीगल मतलब एक यंग सीगल के बारे में है। It tells about his first flight, और ये हमें उसकी पहली उड़ान के बारे में बताती है, यानी कि ये कहानी जो है उसकी पहली उड़ान के बारे में बताती है। He has a fear of flying, यानी कि वो उड़ने से डरता है। He thinks his wings won't support him, वो सोचता है कि उसके पंख उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। So he is left alone, इसलिए वो अकेला रह जाता है। His mother comes flying to him, उसकी माँ उड़ते हुए उसके पास आती है। She has a piece of fish in her beak, her beak मतलब उसकी चोंच में एक मछली का टुकड़ा है। The seagull is mad with hunger, seagull जो है भूख से पागल है, यानी कि उसको बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है। ही फॉरगेट his fear, वो अपने डर को भूल जाता है। फॉरगेट का मतलब होता है भूल जाना।
He forget his fear and dives at the fish, वो अपने डर को भूल जाता है, यानी कि वो इतना भूखा था कि वो अपने डर को भूल जाता है और मछली के ऊपर डाइव लगा देता है, यानी कि छलांग लगा देता है। ही फॉल्स डाउनवर्ड, वो नीचे की ओर गिर जाता है। इनटू द स्पेस मतलब खाली जगह में, स्पेस खाली जगह को कहते हैं। His wings spread out, उसके विंग्स जो है, पंख जो है बाहर की ओर फैल जाते हैं। ही फ्लैप्स, वो फड़फड़ाता है उनको, देम उनको, एंड बिगिंस टू फ्लाई, और उड़ना शुरू कर देता है। Thus he makes his first flight, इस प्रकार वो अपनी पहली उड़ान भरता है। The fear of falling and hunger conquers fear, ये टाइटल दिए गए हैं। Fear of hung, fear of falling यानी कि गिरने का डर, and hunger conquers fear can also be suitable title of this story. कहते हैं कि ये जो है सूटेबल टाइटल हो सकते हैं स्टोरी के लिए। तो ये थे आपकी इंग्लिश की बुक के तीसरे पार्ट के क्वेश्चन आंसर। पार्ट का नाम था his first flight. Video अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।